नमस्कार दोस्तों, जहाँ तक भी मेरी आवाज़ जा रही है और जहाँ तक भविष्य में जाएगी, आप सबका इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरी कोशिश कि मैं देश की खुशहाली और तरक्की में मैं भी अपना कुछ योगदान कर सकूँ, इसलिए मैंने ये चैनल शुरू किया है और इसके शेयर करने में आपका भी देश की तरक्की में योगदान होगा। तो आज का जो हम टॉपिक लेके आए हैं उसकी शुरुआत करते हैं। देखिए, आज की शुरुआत है बच्चों में नैतिकता की ज़रूरत क्यों है, why we need ethical values, moral values, इन सब चीज़ों की ज़रूरत बच्चों को क्यों है, क्योंकि ये सब चीज़ें आजकल कम हो रही हैं, तो इनके बारे में आज हम थोड़ी चर्चा करेंगे। तो जैसे हम सब जानते हैं कि बचपन क्या होता है, एक जब हम घर बनाते हैं तो उसकी नींव बनाते हैं, पहले बहुत गहरा गड्ढा खोदते हैं, उसमें बहुत पत्थर सीमेंट सब डालते हैं। क्यों करते हैं हम ऐसा? ताकि नींव मजबूत हो सके। ऐसे ही बच्चे होते हैं। तो बच्चे जो कुछ भी सीखते हैं इस बचपन की उम्र में, जो कुछ भी सोचते हैं और जो कुछ भी करते हैं, वह ज़िंदगी भर उनके साथ रहता है। देखिए, जब घर बनते हैं तो वो पहले ही सोच लेते हैं कि भूकंप आएगा तो क्या होगा, बारिश बाढ़ आएगी तो क्या होगा। उसी तरह से हमें बच्चों के लिए भी सोचना है। बच्चे क्या है, गीली मिट्टी की तरह होते हैं। आपने कुम्हार को चाक पे बर्तन बनाते देखा होगा, तो वो जो चाहे उसको आकार दे सकता है। तो हम पेरेंट्स सब मिलके भी बच्चों में इस छोटी उम्र में जो आकार बच्चों को देना चाहेंगे, बच्चे उसी आकार में ढल जाएंगे। बच्चे क्या है, अपने आसपास की जितनी भी चीज़ें होती हैं, जो गतिविधियां होती हैं, उनको बहुत जल्दी कैच करते हैं, बहुत जल्दी सीखते हैं। तो ऐसे में जो पेरेंट्स की भूमिका है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि बच्चे के सभी जो फर्स्ट स्टेप्स होते हैं परिवार से ही शुरुआत होती है उनकी। इसलिए ही परिवार को क्या है, प्रथम स्कूल कहते हैं। सबसे पहला क्या कहते हैं, सबसे पहला स्कूल जो होता है घर होता है। स्कूल तो बाद में होता है, बट उससे पहले घर में ही सारी चीज़ों की पहला स्टेप चलना, बोलना, खाना पीना, हर चीज़ की शुरुआत घर से होती है। इसलिए परिवार को क्या कहते हैं, घर को क्या कहते हैं हम, स्कूल कहते हैं, वो भी प्रथम फर्स्ट स्कूल। ऐसे में पेरेंट्स की जिम्मेदारी और बढ़ जाती है कि बच्चे को शुरुआत से ही अच्छी अच्छी बातें, अच्छी वैल्यूज़ सिखाई जाएं, ताकि बच्चा आगे जाके अच्छे अच्छे काम कर सके। परिवार में ही बच्चा संस्कार, नैतिकता और शिष्टाचार की जा, जानकारी प्राप्त करता है। अब देखिए कि नैतिकता जो है, आखिर नैतिकता क्या चीज़ है, इसके बारे में हम जो बात कर रहे हैं वो क्या है। तो बच्चों में नैतिक मूल्यों के विकास से क्या मतलब है? तो बच्चों को अच्छे अच्छे संस्कार देना, उन्हें अपने समाज, संस्कृति, धरोहरें, उन सबसे रूबरू कराना, उन सब के बारे में बातचीत करना, उनको समझाना, ये सब इसके हिस्से में आती हैं। बच्चे ही हमारी परंपराओं को आगे ले जाएंगे।
बच्चे हम सब जानते हैं कि देश का भविष्य हैं, परंतु अगर बच्चा स्टार्टिंग में किसी गलत आदतों में पड़ गया, अच्छी चीज़ें नहीं कर पाया वो, तो क्या ऐसा बच्चा देश को आगे ले जा पाएगा? क्या वो बच्चा अपना विकास कर पाएगा? क्या वो बच्चा अपने देश का विकास कर पाएगा? हमें इस पर थोड़ा सोचना पड़ेगा। कोई बच्चा पढ़ लिख के कितना भी आगे चला जाए, कितनी भी डिग्री ले ले, सब कुछ कर ले, कितना भी इंटेलिजेंट हो, क्या अगर उसमें morality की, नैतिकता की थोड़ी कमी होगी, अगर उसके moral values डाउन होंगी, तो सच बताइए क्या वो बच्चा कुछ ऐसा काम कर पाएगा जो हम चाहते हैं उससे करवाना? नहीं। क्यों? क्योंकि देखिए, अगर हम सब जानते हैं कि अगर कोई भी आविष्कार जो हमारे निर्माण कार्यों के लिए, अच्छी चीज़ों के लिए बनाया गया है, अगर उसकी दिशा गलत हो जाए तो वो विनाशकारी और बहुत ज़्यादा विनाशकारी हो सकता है। इसलिए हमें कोशिश करनी है कि उसको डायरेक्शन स्टार्टिंग में ही सही से दी जाए। हमारी पर्सनैलिटी के जो डेवलपमेंट में भी morality का बहुत बड़ा योगदान होता है। हम सब जानते हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, तो यही जो नैतिकता है, ये morality जो है, एक दूसरे के प्रति केयर करना, सम्मान करना, ये सब चीज़ें क्या हैं? ये सब नैतिकता के अंदर आती हैं। अगर बच्चा कहीं बड़ा होकर ऐसे रास्ते में, ऐसी दुविधा में फंस गया जहाँ पर उसको दो रास्ते दिखाई देंगे, सही क्या है, गलत क्या है, तो वो सब डिपेंड करेगा आपने उसको बचपन में क्या संस्कार दिए हैं, क्या morality दी है, तो उसी आधार पे वो टर्न ले लेगा। तो अब हम इसके बारे में जानेंगे आखिर कि बच्चों को क्या-क्या है जो जानकारी हम दे सकते हैं। देखिए, ये टॉपिक बहुत बड़ा है, बहुत डिस्कस चर्चा कर सकते हैं, लेकिन मैंने कुछ अच्छे-अच्छे बिंदु अपनी तरफ से चूज़ किए हैं। देखिए, सबसे पहले क्या ज़रूरी चीज़ है इसमें? सबसे पहले ज़रूरी है घर का माहौल। अगर हमारे घर का माहौल अच्छा रहेगा, हमने बताया अभी, सब जानते हैं कि घर क्या है, हमारा प्रथम स्कूल होता है। अगर हमारे घर का माहौल अच्छा है, सब प्यार से बातें करते हैं, कोई एक दूसरे को गाली नहीं देता, बदतमीजी से बात नहीं करता, कुछ एक दूसरे के बाद, बाद में कुछ दूसरे की बुराई नहीं करता, अपने से बड़ों का सबका आदर सम्मान करते हैं, तो बच्चा उन्हीं चीज़ों को बचपन से ही ग्रेस्प कर लेगा कि घर में से ये सब चीज़ें हैं तो एक्चुअली यही लाइफ है, उसको वही पता चलेगा, क्योंकि वो सबसे पहली चीज़ वहीं से सीख रहा है। वो चलना वहीं से सीखा, बोला ऐसे चलते हैं, खाना वहीं से सीखा, तो ये सब चीज़ें भी बच्चा वहीं से सीखता है। और हमें लग रहा है कि बच्चा बहुत छोटा है, इसको कुछ नहीं पता, वो सब कुछ जानता है। तो ये सब चीज़ें अगर हम करते हैं तो उनको हमें अवॉइड करना चाहिए, ये सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए। दूसरा पॉइंट हमारा ईमानदारी। अब हम सबको पता है, हम सब पढ़ते आए हैं, honesty is the best policy, but क्या सच में हम उसको फॉलो करते हैं? क्या सच में हम उसको निभाते हैं? ईमानदारी होती क्या है? तो ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि देखो जब बच्चा पैदा होता है बहुत ईमानदार, बिल्कुल सत्यवादी, सब उसमें कुछ नहीं होता। जैसे लेकिन जैसे ही पृथ्वी पर धीरे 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 हमारे एनवायरनमेंट में, हमारे समाज में आता है, तो वो सब चीज़ें इसके अंदर नेगेटिविटी आनी शुरू हो जाती हैं। तो उसका कहीं ना कहीं योगदान हमारा भी है। अब देखिए, छोटे छोटे बच्चे क्या करते हैं, झूठ बोलना शुरू कर देते हैं। इसके कई कारण हो सकते हैं। भाई बच्चे का जो एनवायरनमेंट है, जो उसके साथ फ्रेंड्स हैं, फ्रेंड सर्किल है उसका, वो झूठ बोलते हों, चोरी करना शुरू करते हों, तो इन सब चीज़ों का भी ध्यान रखना है। बच्चों को सच बोलने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, उनको बताना चाहिए कि भाई सच बोलोगे तो तुम्हें ये चीज़ मिलेगी, और अगर झूठ बोलोगे तो ये चीज़ होगा तुम्हारे साथ। तो सच बोलने पर उनको बताओ कि गलत काम भी किया है, अगर तुम सच बोलोगे, सच बताओगे आके, तो उसके लिए तुमको रिवार्ड मिलेगा, पनिशमेंट नहीं मिलेगा। इससे बच्चा क्या है, उसका झुकाव सच की तरफ बढ़ जाएगा। अब हम जब छोटे थे तो सब सुनते थे कि झूठ बोलना पाप है, तेरे घर में सांप है, तो मतलब क्या था उसका कहने का? इन सब चीज़ों का यही मतलब था कि गलत चीज़ों की तरफ नहीं जाना है, वो गलत दिशा में ले जाती है। दूसरों की इज्जत करना सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट। अगर हम घर में एक दूसरे की इज्जत करते हैं तो बच्चा भी वही चीज़ सीखेगा। हमें एक दूसरे से, बड़ों से नहीं, छोटों से भी इज्जत करनी चाहिए, छोटों की भी इज्जत करनी चाहिए। अगर हम छोटों की इज्जत करेंगे तो वो समझेगा छोटे और बड़े यानी सबकी इज्जत करनी है हमें, यानी इस चीज़ का भी बहुत प्रभाव पड़ता है। हमने अपने बड़ों से ही नहीं, छोटों से भी प्रेम और सम्मान से बात करनी चाहिए। बच्चे का इस पर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट, दोस्तों का प्रभाव। देखिए, सबसे ज़्यादा बच्चा जो सीखता है वो अपने फिर फ्रेंड सर्कल में जाके सीखता है। जो उसका दोस्त है, जो उसके दोस्त हैं, वो क्या कर रहे हैं, वो कितना सच बोल रहे हैं, क्या झूठ बोल रहे हैं, क्या देख रहे हैं, क्या खा रहे हैं, क्या पसंद करते हैं, क्या ना पसंद कर, बच्चा हर उस चीज़ से प्रभावित होता है। अगर उसके साथी झूठ बोल रहे होंगे तो चोरी कर रहे होंगे तो हमारा बच्चा भी उस चीज़ को सीख जाएगा। तो इसके लिए पेरेंट्स को क्या है, अपने बच्चों के फ्रेंड सर्कल पे भी पैनी नज़र रखनी होगी, जिससे बच्चे का चीज़ों को समझ सकें कि हमारा बच्चा किस दिशा में जा रहा है। उसके बाद देखिए, समाज में महिलाओं के प्रति सोच, आज के टाइम में ये बहुत बड़ा मुद्दा बन गया है कि भाई समाज में जो वुमेन्स हैं, जो लड़कियां हैं, गर्ल हैं, उनके प्रति लोगों की सोच बहुत ख़राब हो चुकी है। तो उसके लिए कहीं ना कहीं जिम्मेदार हम सब हैं, पेरेंट्स जिम्मेदार हैं। जब हम घर में अपने बेटे बेटी में फ़र्क करना शुरू कर देते हैं तो बच्चा उस चीज़ को देखता है कि वो टेकन फॉर ग्रांटेड है, वो सिंपल चीज़ है, लड़की है कोई दिक्कत नहीं, छेड़ सकते हैं, कुछ कर सकते हैं, कोई दिक्कत क्यों? क्योंकि हमने घर में उसको ये सब चीज़ें नहीं सिखाई हैं। तो बच्चों को घर में बचपन से ही अच्छी चीज़ें सिखानी होंगी, महिलाओं के प्रति उनकी सोच अच्छी बनानी होगी कि महिलाएं हैं, इनके सम्मान करो। तो जब धीरे धीरे ये सब चीज़ें होंगी तो थोड़ा टाइम लग सकता है, बट बहुत जल्दी ये चीज़ें चेंज हो जाएंगी। सबसे प्यार करना सिखाइए, देखिए, एक दूसरे से प्यार करने का बहुत बड़ा योगदान होता है। प्यार जो लव बोलते हो वो एक ऐसी चीज़ है, अगर इसको सच्चे अर्थों में लें कि वो पत्थर भी पिघला देता है। प्यार किसको पसंद नहीं है, जानवर से लेके किसी भी चीज़ को देख लीजिए, यानी प्यार हर आदमी को चाहिए। उसे दोस्तों से ही नहीं दुश्मनों से भी प्यार करना सिखाना है कि भाई अगर किसी से तुम्हारी अच्छी नहीं बनती है, दोस्त नहीं है, फिर भी उससे प्यार से बात करो, अच्छे व्यवहार में बात करो। दूसरों अगर गलती कर रहा है तो उसको माफ़ करना सीखो, यानी जो तुम्हें मिला हुआ है उसका रेस्पेक्ट करना सीखो कि भगवान जो मुझे दिया उसके लिए थैंक यू. इंसानों से नहीं जानवरों से भी प्यार करना सिखाना है, क्योंकि जब आदत बन जाएगी किसी चीज़ की तो वो बहुत आसान होता है फिर बच्चे को पॉजिटिव की तरफ ले जाना। उसके बाद देखिए सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट, आज के टाइम में बच्चों के साथ मारपीट नहीं करनी है। बच्चों के जितने ज़्यादा हो सके उनके इमोशंस से जुड़ने की कोशिश कीजिए। वो क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उनकी भावनाओं से जुड़िए, अपने आप को उनकी भावनाओं से जोड़ के देखिए, उनकी फीलिंग्स क्या हैं, उनसे डिस्कस कीजिए, उनके साथ टाइम स्पेंड कीजिए, उनके साथ खेलिए, मस्ती कीजिए, उनसे बात कीजिए स्कूल में आज क्या हुआ क्या नहीं हुआ, फ्रेंड सर्कल में क्या हुआ, यानी उनके दोस्त बन के रहना है हमें। उन दोस्तों का मतलब समझना है कि भाई आज का जनरेशन जो है क्या चाहता है, तो उससे उसी हिसाब से बातें करनी है। मारपीट तो हर बात में टोकना, ताना मारना, ये बच्चे को क्या है ना धीरे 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 आप उनसे अपने पेरेंट्स से दूर ले जाते हैं, और धीरे धीरे यह दूरी इतनी बढ़ जाती है कि हम सोच भी नहीं सकते कि क्या वो दूरी कम की जाएगी कभी, उसको करने में सदियां गुजर जाएंगी। तो ऐसा काम करने से पहले हमें खुद भी सोचना चाहिए कि हम ऐसा तो कुछ नहीं कर रहे हैं। बच्चों के साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करने चाहिए कि भाई हम ये करते थे, आप ये कर रहे हो, यानी ये सब चीज़ें का बहुत ध्यान है। इसमें कुछ ये नहीं है कि भाई हम बड़े हैं, हमारे पास ईगो है, हम क्यों बच्चे के साथ बात करें, कोई गलत भी हो जाता है तो हमें करनी पड़ेगी, क्योंकि हमने सब कुछ हमने ही सिखाया है उसको, तो ये बात भी हम ही सिखानी है। बच्चों को नैतिकता से जुड़ी कहानियाँ सुनाइए। पहले क्या है, हर घर में दादा दादी नाना नानी ये सब क्या है कहानी सुनाते थे, जिन कहानी से कुछ लास्ट में निकल के आता था कि भाई झूठ नहीं बोलना चाहिए, ईमानदार होना चाहिए, कभी ऐसा करने से क्या है लोग विश्वास नहीं करेंगे। तो यानी वो सब चीज़ें वापस ज़्यादा बड़े लेवल पे नहीं लेकिन छोटे लेवल पे भी हमें करनी पड़ेंगी। अपनी जिम्मेदारी और नाकामी का बोझ बच्चों पर नहीं डाल सकते हम। अब हम क्या करते हैं कि उसका बच्चा ऐसा है, उसने उस टाइम पे ये कर दिया था, उसने ये कर दिया था, तू तो कुछ कर ही नहीं रहा है। देखिए पांचों उंगली बराबर नहीं होती हैं। जब पांचों उंगली बराबर नहीं है तो आप किसी की तुलना किसी से क्यों कर सकते हैं? इसका मतलब यह है कि आप अपनी छोटी उंगली को खींच के बड़ी उंगली के बराबर करना चाह रहे हैं। क्या संभव है? नहीं संभव है। तो इसलिए अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको समझो और बच्चों को अच्छे से ट्रीट करना सीखें। दूसरों से बच्चों की तुलना बिल्कुल ना करें। तुलना करने से बच्चे के मानसिक जो है हालात बहुत ख़राब हो जाते हैं। बच्चा फिर उसी चीज़ में जीने लगता है कि अच्छा ये ऐसे वो ऐसे, मुझे तो ये करना है, मुझे तो वो ही करना है, मेरे साथ तो यही होगा। ऑलरेडी प्री प्लान चलता रहता है, जिससे बच्चा क्या है धीरे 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 मानसिक तनाव की ओर चला जाता है। बच्चों को दूसरों के सामने डांटना और मारना नहीं चाहिए। इससे बच्चे के अंदर क्या ना बहुत ज़्यादा गलत भावना पैदा हो जाती है, बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटी आ जाती है। वो ये सोचने लगता है अच्छा मुझे तो उसके सामने मार दिया, अब वो मेरे बारे में क्या सोचेगा, यानी उसका दिमाग जो अच्छी चीज़ों की तरफ चलना चाहिए उधर ना चल के नेगेटिव चीज़ों की तरफ चला जाता है। जनरेशन गैप, अब देखिए हमारी जनरेशन में हमारे बच्चों की जनरेशन में एक गैप है, एक डिफरेंस है, तो उसको भी हमें समझना पड़ेगा, उसकी भी हमें रेस्पेक्ट करनी पड़ेगी। तो हमें बच्चों के साथ उनके दोस्त बन के रहना है मैक्सिमम टाइम, ताकि जनरेशन गैप को हम मिनिमाइज़ कर सकें। उसके बाद समय बिताना हो गया, दोस्त बन के रहना हो गया। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सुधार करें ना कि उनसे दूरी बनाएं। बच्चे ने कुछ अगर गलत काम कर दिया है तो ये हमें सोचना है कि क्या सच में वो इतना गलत है कि हम उससे इतनी दूरी बना लें कि उसको बिल्कुल अकेला छोड़ दें। देखिए ये चीज़ें ऐसी होती हैं मानसिक तौर पर कि अगर ये गलती हो भी जाती है ना तो बच्चे को भी पश्चाताप होता है। पश्चाताप होना ज़रूरी है, करवाना भी ज़रूरी है, बट उसको अकेला नहीं छोड़ना है, क्योंकि उस टाइम पे बच्चे को किसी अपने की रिक्वायरमेंट होती है जो उसको गाइडेंस दे सके, जो डायरेक्शन दे सके, बता सके कि क्या गलत है क्या सही है। तो कृपया उसको सुधार करें, उसको डायरेक्शन दें, वहाँ पे उसके साथ टाइम स्पेंड करें, ना कि उससे दूरी बनाकर रखें। ये सब चीज़ें हैं जो बहुत ज़रूरी हैं और मैं ये समझता हूँ कि अगर इन सब चीज़ों की तरफ हम अभिभावक लोग, पेरेंट्स लोग या बड़े लोग अगर अच्छे से ध्यान दे सकें तो हम शायद अपने बच्चों को थोड़े अच्छी दिशा में, अच्छी डायरेक्शन की तरफ हमारे बच्चों को, हम समाज को बच्चों के साथ अच्छा कर सकेंगे। तो ये आपको कैसा लगा मेरा पॉइंट्स प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।